सो बेसिकली इस प्रोग्राम में हमें करना क्या है, हमें प्रिंट करना है ASCII values के कॉरस्पॉन्डिंग जो भी करेक्टर्स होते हैं, और while loop के थ्रू करना है, और ASCII value हमें जीरो से टू फिफ्टी फाइव तक करना है, ठीक है। समझ लेते हैं इसको। तो ASCII values क्या होती हैं, जैसे हमारे पास ASCII value आई सिक्सटी फाइव, तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग जो सिंबल होता है वो होता है बड़ा ए, ठीक है। और ASCII value अगर हमारे पास आई नाइन्टी सेवन, तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग एक सिंबल होता है छोटा ए। एक छोटा सा प्रोग्राम लिखते हैं पहले। सबसे पहले एक हेडर फाइल लगाएंगे, hash include S T D I O dot H. फिर क्या करेंगे, इंट मेन। पहले ओनली छोटे ए के लिए देखते हैं ASCII value से प्रिंट करके। तो क्या करते हैं, int number is equals to छोटे ए के लिए ASCII value है नाइन्टी सेवन, तो नाइन्टी सेवन और प्रिंट करेंगे। इन्होंने बोला है कि ASCII value को भी प्रिंट करना है, ठीक है। तो परसेंटाइल डी लगाएंगे और यहाँ पे परसेंटाइल सी लगाएंगे और यहाँ पे पास कर देंगे नंबर और फिर से नंबर। तो पहले परसेंटाइल डी से क्या होगा, ASCII value आ जाएगी क्योंकि इंटीजर है वो, और दूसरे परसेंटाइल सी से क्या होगा, उसके करेक्टर आ जाएगा, जो भी इक्विवेलेंट करेक्टर होगा, ठीक है। तो इसको रन करके देख लेते हैं। तो देखो 97 और ए आ गया। अब हमें यही चीज़ जीरो से 255 तक करनी है। तो क्या करेंगे, पहले एक इंटीजर लेंगे i is equals to zero से स्टार्ट करना है और 255 तक जाना है। तो एक while loop लगाएंगे जो कि i less than is equals to two fifty five तक होगा, मतलब जीरो से 255 तक का। और ये जो प्रिंट वाली स्टेटमेंट है वो while loop के अंदर लिख देंगे। और अब यहाँ नंबर यूज़ नहीं कर रहे हैं हम, यहाँ आई यूज़ करेंगे। तो अब क्या होगा, सबसे पहले जीरो आएगा, जीरो, और यहाँ पे भी जीरो आ जाएगा और उसके कॉरस्पॉन्डिंग जो भी करेक्टर होगा। फिर हम करेंगे आई प्लस प्लस, then होगा वन हो जाएगा, फिर टू हो जाएगा, फिर थ्री हो जाएगा, फिर फोर हो जाएगा। तो ऐसे ही सारे करेक्टर्स, सारे ASCII values के करस्पॉन्डिंग जो भी करेक्टर्स हैं वो प्रिंट हो जाएंगे। तो इसको रन कर लेते हैं हम और एक स्लैश एन और लगा देते हैं, स्लैश एन, दोबारा रन करते हैं। तो देखो यहाँ पे आ गए हमारे पास, जैसे थर्टी थ्री के लिए ये वाला सिंबल आ गया और सिक्सटी फाइव के लिए बड़ा ए आ गया और, और नाइन्टी सेवन के लिए छोटा ए आ गया। यहाँ पे भी देख लेते हैं, देखो नाइन्टी सेवन के लिए छोटा ए है। और ये जो कुछ क्वेश्चन मार्क्स आ रहे हैं ये इसलिए आ रहे हैं क्योंकि ये सपोर्ट नहीं कर सकता हमारा सिस्टम, कुछ सिंबल्स को सपोर्ट नहीं कर सकता। और जैसे ये नेम्स हैं इनको कहाँ प्रिंट कर सकता है वो, तो देख लेते हैं। देखो ऊपर नेम्स को भी प्रिंट नहीं करा होगा, जीरो वन टू थ्री के लिए कुछ नहीं आया। तो यही एक छोटा सा प्रोग्राम था ASCII values के कॉरस्पॉन्डिंग कैरेक्टर्स प्रिंट करने का।